चालू सप्ताह के दौरान धनिया की कीमतों में तेजी देखने को मिली है। माना जा रहा है कि इस वर्ष उत्पादक केंद्रों पर बिजाई का क्षेत्रफल घटने के कारण धनिया उत्पादन पिछले साल की तुलना में कम हो सकता है। साथ ही हाल ही में कई उत्पादक केंद्रों पर बारिश से क्वालिटी भी प्रभावित होने की आशंका है। मिली जानकारी के मुताबिक कुल उत्पादन पर कोई विशेष फिलहाल प्रभाव नहीं पड़ेगा, क्योंकि गुजरात और मध्य प्रदेश में अधिकांश फसल की कटाई हो चुकी है। जो फसल खेतों में पड़ी है उन मालों की क्वालिटी डिसकलर हो जाएगी, जिस कारण से ग्रीन मालों की बाजार में कमी रहेगी। राजस्थान के कोटा बारह लाइन पर ओलावृष्टि गिरने के कारण फिलहाल उत्पादन में 10 से 15 फीसद की कमी आ सकती है, जबकि अभी तक रामगंज लाइन पर छिटपुट बारिश होने के कारण नुकसान का कोई समाचार नहीं है। अगर आगामी दो तीन दिन तक बारिश बनी रहती है तो खड़ी फसल को अवश्य ही नुकसान हो सकता है। वहीं बिजाई घटने के अलावा इस वर्ष मध्य प्रदेश में प्रति हेक्टेयर पैदावार भी पिछले साल की तुलना में कमजोर मानी जा रही है। साथ ही हाल ही में हुई बारिश से क्वालिटी भी प्रभावित होने के आसार हैं। जानकारों का कहना है कि पिछले साल देश में धनिया का उत्पादन लगभग डेढ़ करोड़ बोरी से अधिक का रहा था, जो कि इस साल घटकर एक करोड़ बोरी के आसपास रहने की संभावना है। वर्तमान में गुजरात की मंडियों में नए धनिए की आवक जोरों पर चल रही है, जबकि मध्य प्रदेश की मंडियों में आवक धीरे धीरे बढ़ रही है और वहीं राजस्थान की रामगंज मंडी में आवक आशानुरूप नहीं बढ़ी है, जबकि कोटा और बारा मंडी में आवक 15 मार्च के बाद बढ़ने की संभावना जताई गई है। हालाँकि नए मालों की आवक का श्री गणेश हो चुका है। वहीं वर्तमान में गुजरात की रा, राजकोट मंडी में नए धनिए की आवक 9 से दस हजार बोरी की बताई गई है, जबकि जोधपुर में आवक 10 से ग्यारह हजार बोरी की चल रही है। वहीं अमरेली में भी आवक 10 से ग्यारह हजार बोरी की हो रही है। गुजरात की बात की जाए तो गुजरात की मंडियों में धनिए के भाव अड़सठ सौ से चौरानवे सौ रुपये प्रति क्विंटल बोले जा रहे हैं, जबकि मध्य प्रदेश की मंडियों में नए मालों में 15 से 20 फीसद की नमी के कारण क्वालिटी अनुसार भाव पचपन सौ से पिचासी सौ रुपये तक बोले जा रहे हैं। वहीं चालू सप्ताह के दौरान वायदा और हाजिर बाजारों में धनिए के भाव में तेजी देखने को मिली है। वायदा में अप्रैल का धनिया अठहत्तर सौ रुपये खुलने के बाद आठ हज़ार रुपये के ऊपर जाकर बंद हुआ, जबकि मई के भाव में भी तेजी देखने को मिली। वायदा के तेज समाचार मिलने और मंडियों में पुराने मालों की आवक घटने के कारण फिलहाल उत्पादक केंद्रों की मंडियों पर नए धनिए के भाव 400 से 500 रुपये प्रति क्विंटल की तेजी के साथ कारोबार करते दिखाई दिए हैं। बाजार जानकारों का कहना है कि धनिया की वर्तमान कीमतों में अधिक मंदी के आसार नहीं है। आगे दिनों में नए मालों की आवक का दबाव बनने पर कुछ समय तक भाव दबे रह सकते हैं, लेकिन आवक का दबाव कम होने के बाद कीमतों में अवश्य ही तेजी आएगी। उत्पादक केंद्रों पर प्रतिकूल मौसम के चलते आगामी सप्ताह में वायदा और हाजिर बाजारों में धनिए के भाव तेज रहने के अनुमान लगाए गए हैं। अगर निर्यात की बात की जाए तो गत सीजन में धनिए के दाम नीचे होने के कारण धनिया निर्यात रिकॉर्ड स्तर पर पहुँच गया।
मसाला बोर्ड द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार अप्रैल नवंबर 2023 में धनिये का निर्यात तिहत्तर हज़ार एक सौ अस्सी टन का किया गया, जो कि अब तक का रिकॉर्ड निर्यात है। इस जबकि इससे पहले साल 2022-23 के दौरान चौवन हज़ार चार सौ इक्यासी दशमलव चार नौ का रिकॉर्ड निर्यात हुआ, जबकि चालू सीजन के निर्यात प्रदर्शन को देखते हुए संभावना व्यक्त की जा रही है कि आने वाले साल 2023-24 के दौरान निर्यात लगभग एक लाख टन के आसपास हो सकता है, जिसके चलते कीमतों में तेजी बनी रह सकती है। Bureau report, market times TV.